Hello and welcome. आपके पास एक वेब एप्लीकेशन है और आपकी वेब एप्लीकेशन में बैकएंड में आप यूज करते हो डेटाबेस। आज आपकी एप्लीकेशन बहुत स्लो चल रही है और आपको पता चला है कि बैकएंड में प्रॉब्लम है, यानी कि डेटाबेस काफ़ी स्लो है, इसलिए एप्लीकेशन का परफॉर्मेंस भी काफ़ी स्लो है। आप मुझे बताओ, इस पर्टिकुलर सिचुएशन में आप किस तरह से ट्रबल शूटिंग स्टेप स्टार्ट करोगे? आपका पहला ट्रबल शूटिंग स्टेप क्या होगा? बहुत ही सिंपल प्रोसेस है कि सबसे पहले आपको चाहिए होगा डेटा। जैसे कि आज मेरा डेटाबेस स्लो चल रहा है तो उसकी, उसके पीछे प्रॉब्लम क्या है, सीपीयू यूटिलाइजेशन कितना हो रहा है, रैम यूटिलाइजेशन कितना हो रहा है, मेरे डेटाबेस में कितनी क्वेरी आ रही है, हाईएस्ट नंबर ऑफ क्वेरीज कौन सी है, ये सब कुछ आपको मॉनिटरिंग से पता चलता है। यानी कि मॉनिटरिंग करना पड़ेगा और मॉनिटरिंग डेटा के बेस पे आपको स्पेसिफिकली कोई कंपोनेंट्स में प्रॉब्लम है वो मालूम पड़ेगा और फिर आप उसका सॉल्यूशन करोगे। और इसीलिए मैं सबको बोलता हूँ कि जितना कॉन्फ़िगरेशन पार्ट ज़रूरी है उतना ही मॉनिटरिंग पार्ट ज़रूरी है, क्योंकि जब प्रॉब्लम आता है तब ट्रबल शूटिंग करने के लिए मॉनिटरिंग डेटा ज़रूरी है। और इसलिए हम मॉनिटरिंग को बहुत ही शांति से प्रॉपर वे से सीख रहे हैं। जैसे कि आपको मालूम है AWS में तीन मॉनिटरिंग ऑप्शंस हैं। एक परफॉर्मेंस इनसाइट जिसके बारे में हमने बात कर ली, दूसरा इनहेंस मॉनिटरिंग जिसके बारे में भी हमने बात कर ली, और आज हम बात करने वाले हैं CloudWatch के बारे में। So let's start. Two minutes. यहाँ पे मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। देखिए, आप हमारे AWS के वीडियोस देख रहे हो, अगर आपको लगता है कि ये वीडियोस देख के आपकी स्किल इंप्रूव हो रही है, आगे जाके ये वीडियोस आपको जॉब में हेल्प करने वाले हैं, तो प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। आपको अगर हमें कुछ भी बताना है, आपके पास कई सारे रास्ते हैं, पर एक रास्ता है सब्सक्राइब टू दिस चैनल. देखिए, हमारे बहुत ही बड़े प्लान हैं, आगे जाके एज्योर के वीडियोस आने वाले हैं, डेवऑप्स के वीडियोस आने वाले हैं, पर उसके लिए हमें आपके मोटिवेशन की भी ज़रूरत है। Subscribe to this channel is free for you, पर यहाँ पे हमारे जो आगे के प्लान हैं वो पूरे डिसाइड होते हैं। हमारा टारगेट है कि हमें वन मिलियन सब्सक्राइबर्स चाहिए।
हमें मालूम है ये बहुत ही लंबी रेस है और इसमें बहुत सारा टाइम लगेगा, पर मैं आपको एक बात बता दूं कि आपके सपोर्ट से ही हम ये रेस को एंड तक पहुंचा सकते हैं। Please support us, please subscribe to this channel. और अगर आपके ग्रुप में कोई आईटी प्रोफेशनल्स है तो उनके साथ हमारे वीडियोस ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि अगर वो देखेंगे तो वो भी सीखेंगे। और इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आप अपने टाइम का पूरा यूटिलाइज कर रहे हो। यहाँ पर जो आप सीखते हो वो आपको आगे जाके यूजफुल होगा, होगा और होगा, right? So don't forget to subscribe this channel. Thank you very much. Now you can continue your learning process. अब सबसे पहली चीज़ मैं आपको मैं बता दूं कि performance insights and enhance monitoring जो है वो डिटेल रियल टाइम मॉनिटरिंग करने के लिए है। तो अगर आपको डिटेल में आपके डेटाबेस इंस्टेंस को मिलने वाली सीक्वल क्वेरीज के बारे में जानना है, कितनी क्वेरीज मिलती है, लोड क्या है, वो सब कुछ, तब आप परफॉर्मेंस इनसाइट्स का यूज करोगे। आपको रियल टाइम डिटेल मिलेगी आपके डेटाबेस इंजन के बारे में, specifically related to the SQL queries. Same way operating system का परफॉर्मेंस क्या है आपके डेटाबेस इंजन का, उसके सीपीयू का डिटेल, पर कोर डिटेल, मेमोरी की डिटेल, देन आप यूज करोगे इनहेंस मॉनिटरिंग। ये दोनों का स्पेसिफिक यूज केस है, पर हर बार हमें इतने सारे डेटा की जरूरत नहीं है। हमें फर्स्ट लेवल पे पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, बेसिक लेवल की डिटेल हमें चाहिए होगी, उसके बाद उस बेसिक डिटेल से हमें प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो फिर हम इनहेंस मॉनिटरिंग में जाएंगे। कोई पेशेंट हॉस्पिटल में जाता है तो उसको डायरेक्टली थोड़ी ना हम आईसीयू रूम में डाल देते हैं, राइट? पहले उसको नॉर्मल रूम में रखा जाता है, फिर लगता है कि ये क्रिटिकल सिचुएशन है और इसका मॉनिटरिंग हमें बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा, तो रियल टाइम मॉनिटरिंग के लिए आईसीयू होता है। मैं आपको उसी सिस्टम में अगर समझाऊं तो CloudWatch एक बेसिक नॉर्मल मॉनिटरिंग है, वहां से आपको पता चलेगा कि यस कुछ प्रॉब्लम तो है और ये प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें एडवांस में मॉनिटरिंग करना पड़ेगा, तब आप एक्चुअली इनहेंस मॉनिटरिंग और परफॉर्मेंस इनसाइट्स का यूज करोगे। अब मैं आपको तीन पॉइंट समझाना चाहूंगा अबाउट CloudWatch मॉनिटरिंग।
ये ओपन रखना जरूरी है तो ओपन रखूंगा। Let's understand this. CloudWatch provide unified platform to monitor all aspect of RDS instance, combining data from the database engine and OS. देखो ये क्या करता है, advance monitoring, real time monitoring of database engine, इसका मतलब है performance insight. Advance monitoring, real time monitoring of enhance of operating system of your database engine, यानी कि इनहेंस मॉनिटरिंग। दोनों का बेसिक लेवल ऑफ मॉनिटरिंग यानी कि CloudWatch, ये आपको दोनों के बारे में प्रोवाइड करेगा परफॉर्मेंस मैट्रिक्स एसक्यूएल डेटाबेस के लिए और ओएस के लिए। दूसरी बात, ये बहुत ज़रूरी है जो कि आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी, और वो है, sorry sorry to interrupt you, I know that video बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पर अगर आप ये 100 डेज चैलेंज के सभी वीडियोस पूरे देखना चाहते हो तो हम आपको दो ऑप्शंस दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर वन, हमारी वेबसाइट www.cloudfolkshub पे जाइए, वहाँ पे आपको एक 100 डेज यूट्यूब चैलेंज कोर्स मिलेगा, उसको सब्सक्राइब करिए। हमारा प्राइस बहुत ही कम है, जस्ट 499 रुपीस। ये जो भी वीडियोस हम यहाँ पे यूट्यूब पे डालते हैं वही फुल वीडियो आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में मिलेगा। 240 वीडियोस टोटल मिलेंगे। दूसरा एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो हम आपको यूट्यूब के थ्रू देंगे। Now you can join our YouTube elite membership program as well. ये मेंबर बनने के लिए आप हमारी YouTube channel CloudFolks Hindi पे जाइए, वहां पे एग्जैक्टली सब्सक्राइबर बटन के बाजू में आपको एक ज्वाइन बटन मिलेगा, वहां पे ज्वाइन करिए। आपको मंथली सिर्फ और सिर्फ 89 रुपीस पे करना है और ये सभी वीडियोस आपको फुल तो वहां पे मिलेंगे ही अप टू 240, और कई सारे कोर्सेज जो हम फ्यूचर में डालने वाले हैं वो सब आपको मिलेंगे सिर्फ 89 rupees per month. I hope you will join this. Thank you very much. Goodbye.